मनारा और अंकिता लोखंडे में हो चुकी है एक बार फिर से दोस्ती क्या आप लोग इनके बीच की दोस्ती देखना चाहती हैं क्या आप लोगों को लगता है कि ये बस अभी चांदनी रात है फिर अंधेरी रात जरूर होगी क्या अब ये दोनों एक दूसरे के लिए अच्छी बन रही हैं और फिर उसके बाद जो है मनारा पीठ पीछे जाके जो है अंकीता के बारे में बुराईयां करेगी उसका वो नेचर है क्या आप लोगों को ऐसा लगता है कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताईए क्यूंकि अब जो है एक दूसरे के कंधे में कंधा डाले हुए एक दूसरे के साथ मजाक मस्ती करते हुए इवन मनारा जो है खानजादी के साथ भी मजाक मस्ती कर रही थी और अंकीता के साथ भी मजाक मस्ती कर रही थी और अंकिता जो है ये भी बात बोलती हुए नजर आए कि देख हमारा जो bond है वो real है दोस्ती रखनी है तो तेरे उपर है तू रख सकती है दुश्मनी रखनी है वो भी तेरे उपर है तू रख सकती है दोनों ही real है जो भी तू करना चाहे वो चीज तू कर सकती है यह चीज मन मनारा को अंकिता ने बोली है अंकिता दोनों चीजों में अब कमफर्ट है अंकिता को अंकिता ने अब च्वाइस जो है वो मनारा के उपर छोड़ दी है कि अगर तु मुझे ना पसंद करती है तु मुझे दूर कर दी मैं दूर हो जाऊंगा अगर तु मुझे पसंद करती है तो मुझे पास में बुला रहे तो मैं तरी बहुत अच्छी दोस्त बनूगी तो क्या आप लोगों को लगता है कि मनारा यहां पर सही डिसीजन ले पाएगी मुझे ऐसा लगता है कि मनारा ने सिर्फ और यही बात बोल दी है कि अंकिताची मैं आपकी दोस्त हूँ क्योंकि वो काफी हसी मजाक में अब बात कर रही है दोस्त काफी अच्छी नजर आ रही है पर दो दिन में वो ही बात होगा ना दो दिन में फिर बुराई फिर आखिरकार यहां पर स्टैंड कैसा दिखाई देता है यही प्रॉब्लम बहुत बड़ी जो है देखने के लिए मुझे मिल रही है क्या आप भी ऐसी सब चीज़े सोच रहे है भाई मेरा दिमाग बहुत ज़दा उलच चुका है इन सब चीज़ों में यह भाई मनारा आखिरकार यह कर क्या रही है इसी के साथ ने लेती हुट जासत नमस्शकार